पाइपलाइन सफाई के लिए हम इस कपड़े को इस तरह से डालते हैं, इसको आगे ले जाते हैं। इस तरह से मेरा हमने जो पाइप को फिक्स करके रखा है उसको हमने इस तरह से रखा हुआ है, जिसके बारे में हम आपको बताते हैं पाइप को हमने कैसे इसमें अटैच किया हुआ है। दोस्तों तो इसको हमने इस हमारा जो पानी कंट्रोलर है वो हमने देसी जुगाड़ से बनाया है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि हमारा देसी जुगाड़ कैसे काम करता है। सारा सिस्टम इसका यहाँ से है, ये बोतल इसका सपोर्ट करता है। तो फ्रेंड्स इसके बारे में हम आपको डिटेल में बताते हैं। इससे पहले हम आपको दिखा रहे हैं बर्ड के ऊंचाई के अनुसार, जैसे बर्ड कितना बड़ा है नहीं है, उसके हिसाब से हम ऊपर नीचे करने के लिए ये जुगाड़ है, जिसको हम अभी ऊपर नीचे करके दिखाते हैं आपको। जैसे देख सकते हैं कि लीटर का कंडीशन जो है सो बहुत अच्छा है, इसमें पानी जो है सो कभी नीचे नहीं गिरता है, जिसकी वजह से आप लीटर का कंडीशन बहुत अच्छा है। दोस्तों नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है akela poultry vlog में। दोस्तों आज हम बात करेंगे पीवीसी पाइप ड्रिंकर के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे फार्म पे जो है सो पीवीसी पाइप ड्रिंकर लगा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इसे मैं यूज भी करता हूँ और अभी लगा हुआ है। मेरा बर्ड जो है सो फ्रेंड्स आज रात को ही खाली हो चुका है, लिफ्टिंग हो गया सारा बर्ड, और अभी मेरा फार्म जो है सो पूरी तरह से खाली पड़ा हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने लीटर वूटर को नहीं हटाया, रात को ही खाली हुआ सवेरे। ठीक है दोस्तों, तो अभी मैं आपको ये जो पीवीसी पाइप ड्रिंकर है इसके बारे में आपको ए टू जेड नॉलेज देने वाले हैं। जितना भी जो भी कुछ इसमें है, हमने इसको किस तरह से सफाई करते हैं, हमारा पाइपलाइन की मतलब कितने इंच का मैंने पाइप यूज किया है, हमने पाइप को किस तरह से फिक्स करके रखा है, इसको हम किस तरह से ऊपर नीचे करते हैं और ये इसकी सफाई कैसे करते हैं, इसमें जो भी है फ्रेंड्स हम किस तरह से दवा मिलाते हैं, इसको हम कैसे मेंटेनेंस करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम सारे जितने भी आपके सारे सवाल हैं, सारे सवाल का इस वीडियो में जवाब देने का कोशिश करूंगा। और उम्मीद करता हूं कि हमने जितने भी इसमें सुविधा कर रखी है, जितना भी सारा सिस्टम लगा रखा है देसी जुगाड़ से, वो सारा का सारा हम आप लोगों के तक शेयर करेंगे, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए कि हमने इसको कैसे फिट किया है, कैसे हमने इसका क्या सिस्टम बनाया हुआ है और ये कैसे काम करता है। और जी हाँ दोस्तों, सबसे मुख्य बात ये है कि हर चीज़ का एक फ़ायदा होता है तो एक नुकसान भी होता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें भी फ़ायदे हैं और इसमें भी नुकसान है, जिसके बारे में भी हम आपको लास्ट वीडियो में बताएंगे। तो आप पूरा वीडियो बने बने रहिए मेरे साथ देखने के लिए। तो दोस्तों इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें और अपना प्यारा सा एक लाइक हमें ज़रूर दें। और दोस्तों अगर यदि आपका कोई सवाल छूट जाता है, हम हमसे कोई भी जवाब देने में अगर यदि मिस्टेक हो जाती है तो आप उसका क्वेश्चन कमेंट में कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं इसकी सफाई के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने ड्रिंकर को यहाँ तक साफ़ कर रखा है। मैं आपको थोड़ा सा ड्रिंकर को दिखाता हूँ कि किस तरह से हम साफ़ करते हैं दोस्तों। ठीक है, मेरा ये पाइप की लंबाई जो है अभी हमने 40 फीट तक लगा रखी है फार्म पे। मेरा फार्म की लंबाई वैसे जो है दोस्तों 70 फीट है। अभी देखिए जैसे कि यहाँ से यहाँ तक थोड़ी सी गंदगी पड़ी हुई है, तो हमने इस तरह का एक कपड़ा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इस कपड़े को ऐसे डालेंगे और इस तरह से हम इस तरह करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसको कपड़े को आप इसमें एक थोड़ा सा पानी भी ले सकते हैं। यदि आपका लिए पाइपलाइन ज़्यादा सूख गया है तो इसमें थोड़ा सा पानी ले सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा लाइफ पाइपलाइन कितना अच्छा से क्लीन हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो अभी बात करते हैं कि इसकी फिक्स के बारे में।
दोस्तों तो अभी आप देख सकते हैं जैसे कि इसमें हमने जो पाइप का लाइन जो मेरा एंड है, जैसे कि मेरा पानी उधर से आता है और हमने जो यहाँ पे लास्ट में जो लगा रखा है, इसमें यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बोतल का जो ढक्कन है, सॉरी बोतल जो है हमने कटिंग करके इसमें फिक्स कर रखा है ताकि पानी यहाँ से ओवरफ्लो नीचे ना गिरे। ठीक है दोस्तों, तो हमने ऐसा क्यों किया है, इसलिए किया है कि यहाँ से मेरा फार्म अभी इधर बाकी है तो यहाँ से मेरा 20 फीट का एक पाइप और जुड़ेगा। तो अभी यहाँ पे अगर यदि हम कोई भी सॉल्वेंट ये सब लगा के अगर यदि हम यहाँ पे कोई भी चीज़ फिक्स कर देते हैं तो उसको फिर यहाँ पे ज्वाइंट करने में हमको परेशानी होगी या फिर इधर काटना पड़ेगा। तो इधर मेरा पाइप पहले से कटिंग हो चुका है, जिसकी वजह से इधर जगह नहीं है, इसलिए हमने इसको पाइप को सिंपली लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं ये आसानी से खुल जाता है। ठीक है दोस्तों, और इसको हम आसानी से यहाँ पे फिक्स कर देंगे, यहाँ से थोड़ा सा भी पानी नहीं गिरेगा। जब भी ज़रूरत होगा हम यहाँ पे पाइप अटैच कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह का जो कील है देख सकते हैं आप, हमने इसको तीन तीन फीट पे, तीन से चार फीट पे लगाया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे हम एक बात बता दें आपको कि यहाँ पे मैंने पहले थोड़ा सा दूरी दूरी पे लगाया था, मैंने पाँच पाँच फीट की दूरी पे लगाया था। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं एक कील यहाँ पे लगा हुआ है, एक कील यहाँ पे लगा हुआ है, इसके बीच में डिस्टेंट यहाँ पे साढ़े तीन फीट का है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने जब दूर में लगाया था तो बर्ड जब चढ़ता था इसके ऊपर तो ये पाइप जो है ना दोस्तों, जैसे अभी मैं जोर से दबा के दिखा रहा हूँ आपको, इस तरह से कलट जाता था, जिसके वजह से पानी नीचे गिर जाता था। ठीक है दोस्तों, तो हमने क्या किया, थोड़ा सा इसको नज़दीक किया और इसमें हमने क्लिप को बढ़ा दिया। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम आपको दिखा रहे हैं कि इसको हमने फिक्स कैसे किया, फिर इसके वाल्व के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हाफ इंची का जो है सो लोहे का है, जो गेट उट पे बनता है दोस्तों, वेल्डिंग के दुकान में आपको आसानी से ये मिल जाता है। इसको हमने एल साइज़ में वेल्डिंग करवा के रखा है। इसकी जो लंबाई है, ये कील की लंबाई है, हमने इसका अठारह इंच लिया हुआ है ताकि ये ज़मीन में अच्छा खासा नीचे जा सके, ताकि इसकी पकड़ मजबूत हो सके। ठीक है दोस्तों, तो ये हिले हिले डुले नहीं, जैसे कि मेरा पाइप पूरी तरह से फिक्स रहेगा। इसके बाद इसको मैंने तीन इंची का लिया हुआ है, आप इसको कम भी ले सकते हैं, थोड़ा सा कम ही लीजिएगा क्योंकि इसकी थोड़ी सी लेंथ ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये थोड़ा आप देख रहे हैं यहाँ अच्छा खासा गैप है। ठीक है दोस्तों, आप जैसे कि मैंने दूसरा जो बनवाया है इस तरह का, आप इतना ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको आपको समझा रहा हूँ कि इसमें जो है सो एक क्लिप जो है इसको बोल्ट को पार करने के लिए हमने यहाँ पे एक ड्रिल से छेदा करवा दिया है वेल्डिंग दुकान में ही, ताकि ये नट आसानी से ऊपर नीचे हो सके। और इसमें दो बोल्ट लगा के मैंने इसको फिक्स कर दिया है, ऊपर नीचे से टाइट कर दिया है ताकि ये नट भी हिले डुले ना। तो दोस्तों ये तो हो गई, इसमें अटैच हो गया। अब हम पाइप को कैसे फिक्स करके रखे हैं आप देखिए, ये जो है एक क्लैम्पू टाइप का, ठीक है, एक क्लैम्पू, ये साइकिल का मेड गार्ड जो होता है, चक्का पीछे वाला चक्का के जो ऊपर चक्का कवर जो होता है उसको पकड़ने के लिए होता है, जो पुराना साइकिल आता है बाईस इंची चौबीस इंची का, उस मॉडल में लगता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये वाला जो है आपको आसानी से साइकिल के दुकान पे मिल जाता है, आपको मात्र पंद्रह रुपये में एक पीस मिलता है। तो हमने इसको फिक्स करने के लिए आप दे, देख सकते होंगे शायद कि यहाँ पे हमने एक छेदा करवा दिया है इस पत्ती में, और इसे बोल्ट के माध्यम से इस क्लैम्पू को इसमें हमने फिक्स कर दिया है। ठीक है दोस्तों, इस क्लैम्पू को हमने फिक्स कर दिया है ताकि ये पाइप पूरी तरह से पकड़ ले, हिले डुले नहीं।
तो दोस्तों इसके बाद हमने जो है सो इस पत्ती को जो हमने लिया हुआ है, देख सकते हैं आप, जिसमें हमने उस बोल्ट को फिक्स किया था, इसको हमने यहाँ पे नट वेल्डिंग करवा दिया है ताकि ये ऊपर नीचे करने में आसानी हो। यहाँ पे खुलेगा नहीं, खुलने के लिए इसको यहाँ पे खुलेगा, इसको हम खोल देंगे तो ये रड निकल जाएगा, तो कील अलग हो जाएगा, पाइपलाइन अलग हो जाएगा। इसके बाद हम इसको यहाँ से भी खोल के अलग कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अब उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि इसको ऊपर नीचे हम करते कैसे हैं। तो ऊपर नीचे करने के लिए दोस्त इसको जो है सो बहुत आसान है। आप नीचे वाले बोल्ट को ढीला करेंगे, ऊपर वाले को टाइट करेंगे तो ये पाइप जो है सो ऑटोमेटिक ऊपर चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इसको बस इसी का अपोजिट आपको करना है, ऊपर वाले को ढीला करना है, नीचे वाले को टाइट करना है, तो ये पाइप धीरे धीरे नीचे आ जाएगा। तो आपका बर्ड का हाइट जितना है, जिस हिसाब से आपका बर्ड पानी पी सकता है आसानी से, आप उस हिसाब से कर सकते हो। हमने इसको उसी हिसाब से किया हुआ है। तो दोस्त ये तो आपको समझ में आ गया। अब हम आगे बात करते हैं इसकी जो भी है पाइप की मोटाई कितनी है, हमने कौन सा पाइप यूज किया हुआ है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि हमने दो इंच का पाइप यूज किया हुआ है, जो पीवीसी पाइप का आता है। जैसे कि ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कौन सा पाइप है। ठीक है, हमने पीवीसी पाइप का वो जो मोटर में लगता है वो वाला पाइप ये नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, ये सिंचाई उचाई के लिए आता है वो वाला पाइप है। और इसको जो है सो बहुत हैवी पाइप है, हमने ये दो इंच मोटा है जिसको हमने ऊपर से कटिंग कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये जो पाइप है इसका तीन हिस्से में एक हिस्सा हमने काट दिया है, दो हिस्से इसमें बचा हुआ है। ठीक है दोस्त, आप देख लीजिए दो हिस्से इसमें बचा हुआ है ताकि इसका पानी ओवरफ्लो ना हो और बर्ड आराम से ऊपर से पानी पी सके। दोस्तों अभी हमारा फार्म खाली है, इसलिए बर्ड को मैं नहीं दिखा सकता, लेकिन हमारे चैनल पर एक Short video है जो बर्ड किस तरह से उसमें पानी पी रहा है, कितनी आसानी से पी रहा है। यदि आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, हमने Short video डाला हुआ है पहले से। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम बात करते हैं, ये इसकी तो पूरी की बात हो गई। अभी मैं इसका वाल्व सिस्टम आपको दिखाता हूँ, इसके बाद हम बात करेंगे इसमें जो है सो क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है। तो दोस्तों आप ड्रिंकर फिट करने से पहले आप ये भी ज़रूर जान लें कि इसमें जो फ़ायदे हैं वो ज़्यादा है या नुकसान है वो ज़्यादा है। तो दोस्तों इसको हमने जो है सो सारा देसी सिस्टम से ही बनाया हुआ है। हम आपको बता दें कि ये मैंने जितना भी पीवीसी पाइप ये मेरा जो है मैंने पूरे के पूरे देसी जुगाड़ से बनाया, मतलब खुद के दिमाग से बनाया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है सो ये पाइप जो है सो डायरेक्ट आप टंकी से मेरा कनेक्ट है, देख सकते हैं आप, मेरा छोटा सा टंकी है, इससे हमने कनेक्ट किया हुआ है। डायरेक्ट ये पाइप है, टुल्लू पाइप का जो पाइप लगता है वो लगा हुआ है। हमने यहाँ पे एक स्विच लगाया हुआ है, सिर्फ यहाँ पे एक स्विच लगाया हुआ है दोस्तों, जिससे कि ये पानी बंद चालू कर सकें। दोस्तों अभी पानी मेरा बंद है, जिसके कारण यहाँ पानी नहीं गिर रहा। अभी मैं इसको पानी आपके सामने चालू करके दिखाता हूँ। ठीक है दोस्त, अभी मैं इसको थोड़ा चालू करके दिखाता हूँ, थोड़ा सा टाइट है फ्रेंड्स, तो मैं इसको थोड़ा सा कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे पानी आना शुरू हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, पानी आना शुरू हो गया। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा पानी है, जिसके वजह से ये बोतल ऊपर आ रहा तो पानी बंद हो रहा है। मैं उसको भी पूरा सिस्टम दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा अच्छे से। दोस्तों अभी मैं अकेले वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा तकलीफ़ हो रही होगी, तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा एडजस्ट कर लें।
दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं इस बोतल को जो है, ये बोतल फ्रेंड्स हम आपको बता दें, ये वाटर सिस्टम, ये जो कंट्रोलर वाल्व जो मैंने बनाया हुआ है देसी जुगाड़ से, ये काम कैसे करता है। फ्रेंड्स इसमें देख सकते हैं कि जो पीवीसी पाइप है इसमें भी हल्का सा पानी है। इस पानी का लेवल जो है फ्रेंड्स जैसे ऊपर आ जाएगा, मतलब यहाँ से थोड़ा सा नीचे रहेगा, इस लेवल के अनुसार से ही ये डब्बा लगा हुआ है। ये भी ये मेडिसिन वाला डब्बा है जिसको हमने कटिंग करके बनाया हुआ है। ये हॉल मैंने बिना मतलब का वो दूसरे के लिए किया था फ्रेंड, इसके लिए आप ये चीज़ ना सोचें, ठीक है। इसको मैंने यहाँ से अटैच किया हुआ है। जो पानी का टंकी में जो ये लगता है फ्रेंड्स, पानी का टंकी से जो कनेक्शन होता है पानी का, वहाँ पे ये जो लगता है वो वाला लगाया हुआ है, ताकि इसको मैंने इधर से फिक्स कर दिया, इसको मैंने इधर से फिक्स कर दिया है ताकि यहाँ से पानी गिरे ना, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमने जो पानी चालू कर दिया तो यहाँ से मेरा पानी आना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं इस तरह से पानी मेरा आ रहा है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है सो हम आपको बता देंगे यहाँ पे सिस्टम जो काम करता है वो कैसे कर रहा है। दोस्तों हम इसको आप पीछे करके थोड़ा सा दिखा रहा हूँ, अभी पानी मेरा नीचे गिरेगा थोड़ा सा। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो पाइप है, ये जो पाइप है, ये समझ लीजिए आपका हाफ इंची का पाइप है, ठीक है। हाफ इंची का पाइप में मैंने जो है सो ये जो आप इसको देख सकते हैं, शायद इस ढक्कन को आप पहचानते होंगे। ये जो ढक्कन है दोस्तों वो ये है कि जो महिलाएं लोग जो डाबर आंवला का जो तेल आती है जो सर में लगाती है उनका ढक्कन है। जैसे कि मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ, देख सकते हैं आप इसमें पानी जो है तो किस तरह से प्रेशर से आ रहा है। जी फ्रेंड्स अभी मेरा पानी नीचे गिर रहा है क्योंकि मैंने इसको हटा दिया है। अभी देख सकते हैं वो है, जैसे कि ये ऊपर चला जाएगा ढक्कन, जैसे मैंने इसको बोतल को थोड़ा दबा के रखा, खींच के रखा तो पानी आना शुरू हो गया। मैंने छोड़ दिया तो ये पानी ऑटोमेटिक कंट्रोल हो गया। जैसे देख सकते हैं कैसे पानी कंट्रोल हो रहा है। देखिए दोस्त मैंने इसको छोड़ दिया, पानी ऑटोमेटिक कंट्रोल हो गया, ठीक है दोस्तों। तो इसको एडजस्ट करने के लिए आपको यहाँ से करना है, जैसे कि मैंने इसको फिक्स करके रखा हुआ है ताकि ये ज़्यादा हिले डुले ना। ऊपर भी मैंने बोल्ट मार दिया, नीचे भी बोल्ट मार दिया। और दोस्तों ये जो पत्ती जो लगा हुआ है इसको मैंने इसी का पाइप का जो कटिंग किया हुआ था उसी का इस्तेमाल हमने कर लिया है। तो ठीक है दोस्त, तो अभी देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पानी गिर रहा है इस तरह से गिर रहा है, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये मैंने क्यों लगाया है। तो दोस्त अभी देख सकते हो कि पानी मेरा नीचे गिर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जब प्रेशर बनता है यहाँ से, तो ये पानी इधर उधर छिलकने लगता है, इसलिए हमने इसको इस तरह से लगाया हुआ है। देखिए इस तरह से हमने लगाया हुआ है ताकि पानी मेरा वेस्ट ना हो, ताकि पानी मेरा नीचे ना गिरे, ताकि मेरा लीटर जो है फ्रेंड्स सूखा रहे। और आप देख सकते हैं लीटर का कंडीशन मेरा अच्छा खासा है। तो दोस्त अभी जैसे कि मैं आपको बता दूं कि इसमें पानी का लेवल, इस पाइप लेवल पानी में, इसमें जैसे पाइप का लेवल जो इस पानी का बढ़ जाएगा इसमें, तो यहाँ पे भी पानी मेरा लेवल बढ़ जाएगा। तो जैसे पानी का लेवल बढ़ेगा दोस्त, ये बोतल मेरा पूरी तरह से खाली है, मैंने इसको फिक्स करके रखा हुआ है। जैसे ये पानी इसमें लेवल बढ़ेगा ये बोतल ऑटोमेटिक इस तरह से ऊपर जाएगा, और जैसे ऊपर जाएगा फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कि पानी गिरना बंद हो चुका है, ना के बराबर पानी गिर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से ये सिस्टम पूरा काम करता है। दोस्तों हाँ, हमको उम्मीद है कि आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि हमने इसको कैसे बनाया हुआ है। और इसको ये लगाना बहुत ज़रूरी है दोस्त, जैसे कि पानी को कभी मान लीजिए आपको ड्रिप पाइपलाइन साफ़ करना है तो आप थोड़ी देर पहले इसको बंद कर दीजिए, ठीक है। तो आप पानी फिर ज़्यादा बढ़ पी जाएगा, इसके बाद आसानी से आप सफाई कर सकते हैं।
और ये इसमें जो है सो पानी भी कंट्रोल कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा प्रेशर है। तो कभी-कभी फ्रेंड्स क्या होता है, पानी में टंकी ज़्यादा, सॉरी आपके टंकी में पानी ज़्यादा हो या फिर टंकी का हाइट ज़्यादा हो तो प्रेशर ज़्यादा आ रहा हो, तो ये पाइप बोतल जो है सो हो सकता है कि आपको सौ परसेंट पानी बंद ना कर पाए, इसके वजह से आपको थोड़ा सा पानी यहाँ से कंट्रोल करके छोड़ना होता है। ठीक है दोस्त, तो मेरा टंकी नीचे है, इसलिए मुझे परेशानी नहीं होता है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा परेशानी हो सकता है। तो आप यदि आपके पास यदि ऐसा परेशानी हो तो आप इस चीज़ का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो दोस्त मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। तो दोस्त आप बात करते हैं कि इसकी फ़ायदे और नुकसान के बारे में। तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, ठीक है, तो क्या करें, एक ही वीडियो में सारी जानकारी देना है तो कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों वैसे आपको हम बता दें, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि लीटर गिल्ला होगा, तो नहीं दोस्त, आप देख सकते हैं कि लीटर कहीं से भी गिल्ला नहीं है। आपको कहीं से भी हम दिखा दें, लीटर कहीं से भी गिल्ला नहीं है दोस्त। इसमें देखिए आप पानी आ रहा है, अभी पानी का लेवल बढ़ेगा तो ऑटोमेटिक पानी बंद हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं अभी इसमें पानी गिर रहा है। तो दोस्तों इसकी फ़ायदे की बात करें तो इस ड्रिंकर में फ़ायदे तो हैं। फ़ायदे ये है दोस्त कि सफाई करने में बिल्कुल मिनट भी नहीं लगते। चालीस फीट का मेरा पाइप है, मैं आधे मिनट में इसको कर लेता हूँ तुरंत, और बहुत अच्छी से सफाई भी हो जाता है। और दूसरी बात इसमें यह है कि बर्ड को बहुत आसानी से पानी मिल जाता है, ईजिली स्टॉक पानी मिलता है, जिससे कि पानी बर्ड पूरे आराम से पीते हैं। अच्छा खासा पानी इंटेक होता है और बर्ड का ग्रोथ भी जो है दोस्त अच्छा खासा देखने को मिलता है। हमने लगभग तीन महीने से इसको यूज किया अपने फार्म में और तीन महीने से हम चला रहे हैं, ठीक है दोस्त। और जो है सो इसमें जो है सो हमने ग्रोथ भी अच्छा देखा है और बर्ड को पानी की कोई कमी नहीं होती है। इसमें गाउट का भी प्रॉब्लम मुझे बहुत कम नज़र आया। लेकिन दोस्त ये तो हो गई फ़ायदे की बात, ठीक है। और इसमें दोस्त एक चीज़ और बता दें आपको हम कि इसमें जो दवा डालना हो और यदि आपको दवा चलानी है तो आप इसमें टंकी में भी डायरेक्ट चला सकते हैं, ठीक है। लेकिन यदि आप टंकी में नहीं चलाना चाहते हैं, अगर यदि आप डायरेक्ट पाइपलाइन में चलाना चाहते हैं तो आप इस तरह से यहाँ पे भी पानी डाल सकते हैं, या फिर आपका जो दवा का जो घोल बनाया हुआ है उसको आप अच्छे खासे आठ दस लीटर पानी में घोल लें, या फिर चार पाँच लीटर पानी में भी आप घोल सकते हैं। इसके बाद इसमें धीरे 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 पूरा पाइपलाइन में डाल दें। जैसे पानी बंद रहेगा आप यहाँ पे पानी चालू कर लें, इसके बाद इसमें दवा डालते जाएँ धीरे धीरे। फ्रेंड्स आपको पाँच मिनट का समय लगेगा, बस हो जाएगा। लेकिन आप जल्दी भी चाहते हैं तो आप इसको टंकी में भी डाल सकते हैं ताकि दवा आपका मिल के आता रहेगा, ठीक है दोस्त। इसके बाद बात करें दोस्तों इसका नुकसान का, तो नुकसान इसमें ये है कि बर्ड जो है सो फ्रेंड्स, आप मेरा Short video देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि बर्ड जो है सो इस पर कभी चढ़ जाता है, ठीक है, इस पर बर्ड जो है सो चढ़ जाता है, इधर का बर्ड इधर से इधर हो रहा है, इधर का बर्ड इधर हो रहा है। तो दोस्तों इसमें थोड़ा सा ना गंदगी ज़्यादा होता है, थोड़ा सा नहीं बोले तो बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाता है। तो दोस्तों इसमें जो है सो हम सुबह साफ़ करते हैं, दोपहर को साफ़ करते हैं और शाम को साफ़ करते हैं। फिर भी फ्रेंड्स जब रात को तो हम साफ़ सफाई करने आते नहीं हैं, तो जब सवेरे तक आते हैं तो अच्छा खासा हमको गंदगी देखने को मिल जाता है इसमें। तो उससे क्या होता है दोस्त, उससे बीमारी आने का खतरा ज़्यादा रहता है, जैसे कि इकोलाई हो गया और कॉक्सीडियोसिस हो गया इस तरह का बहुत सारी बीमारी है दोस्त जो कि आपके फार्म में आ सकता है। तो अगर यदि आप इस तरह का पाइपलाइन लगाना चाहते हैं तो आपको सफाई पे खास करके ध्यान देना होगा और बर्ड के हिसाब से इसकी हाइट को आपको मेंटेनेंस करके रखना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर यदि आप बर्ड मेरा आपका बड़ा है और हाइट ना हाइट को इस आपने नीचे छोड़ दिया है तो ये बर्ड और भी ज़्यादा आपका पाइपलाइन को गंदा करेगा। तो आपका जो बर्ड जिस हिसाब से उस हिसाब से इसको हाइट पर लाना बहुत ज़रूरी, तभी जाके आपका ये जो है सो पाइपलाइन थोड़ा सा अच्छा खासा सफाई रहेगा। तो दोस्तों ये तो हो गई इसके नुकसान की बात और फ़ायदे की बात हमने आपको बता दिया। तो दोस्त अगर यदि आप अपने फार्म पे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपके मन में एक सवाल और घूम रहा होगा कि हमने अपने फार्म पे सिर्फ एक ही पाइपलाइन क्यों लगा के रखा है। जी हाँ दोस्तों, तो हम आपको इसका कारण बता दें कि हमने जब इसको सेट किया, हमने खुद से पाइप कटिंग की, लगाया सब कुछ, मैंने इसको खुद से वेल्डिंग वेल्डिंग करवा के बनवाया टोटल चीज़। तो हमने इसमें देखा कि ये जो जिस हिसाब से इसकी गंदगी हो रही है और फ्रेंड्स उस हिसाब से मुझे लगा कि नहीं इसमें तो इकोलाई सब वगैरह वगैरह आने का चांस ज़्यादा रहेगा, इसलिए जो है सो हमने इसको अभी तक दूसरा नहीं लगाया। दोस्तों एक कारण और है दोस्त, इसमें एक कारण और है, जैसे कि आप देख सकते हो हम अपने फार्म का पूरा व्यू दिखा रहे हैं आपको। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारा जो यहाँ पे जो ड्रिंकर लगा, फीडर लगा हुआ है, इसके इस साइड में हमने इस पाइप को फिट किया था। तो इसमें क्या होता है ना फ्रेंड्स कि इधर का जो बर्ड है, जैसे आपका ये जो पाइपलाइन बीच में है, इस पाइपलाइन के इस साइड में जो बर्ड है वो यही साइड में रहना चाहते हैं और इस साइड का बर्ड जो है यही साइड में रहना चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये बर्ड इधर से उधर होने में बहुत परेशानी होती है। तो अगर यदि आप इस तरह का पाइपलाइन लगाओगे अपने फार्म पे तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके यदि तीन लाइन में आपका फीडर लगा हुआ है, जैसे आप देख सकते हैं मेरे फार्म में तीन लाइन में फीडर लगा हुआ है, तो आपको लगाना पड़ेगा एक दो तीन चार लाइन में ड्रिंकर लगाना पड़ेगा। सॉरी फ्रेंड, ड्रिंकर का मतलब पाइपलाइन लगाना पड़ेगा। जैसे कि आपको इस साइड में लगाना पड़ेगा, फिर एक जहाँ पे लगा हुआ वहाँ पे लगाना पड़ेगा। जैसे कि आपका देख रहे हैं बीच पोर्शन के इधर में दो साइड हो गया, इसी तरह से आपको एक इधर एक उधर लगाना पड़ेगा। चार पाइपलाइन आप लगाओगे तो आपको सक्सेस होगा। और दोस्तों इसमें एक परेशानी वाली बात यह है कि जैसे कि आपका बर्ड बंदा जो भी है, जब लिफ्टिंग का समय आता है तो जब आपको लिफ्टिंग करना होता है उसमें भी इसमें पाइपलाइन में आपको परेशानी होती है, क्योंकि रात के समय में लिफ्टिंग होता है तो आप तुरंत तो खोल के हटाओगे नहीं, या फिर जो है सो बर्ड लिफ्टिंग होने से पहले आप एक दो घंटा पहले तो खोल तो दोगे नहीं इसको, क्योंकि बर्ड को पानी भी चाहिए। और उस समय रात को जो है सो फ्रेंड्स परेशानी होती है, क्योंकि बंदे को थोड़ा सा पाँव में लग जाता है या फिर बर्ड को भी इधर उधर होने में दिक्कत होता है। तो दोस्तों ये सब थोड़ी सी परेशानी है। तो दोस्त अभी हम सोच रहे हैं कि अपने फार्म पे जो है सो निपल कप ड्रिंकर का इंस्टॉल करवाएंगे, इसलिए हमने पाइप को नहीं और सेट किया। हमने जितना पाइप को कटिंग किया था उतना ही हम ऊंच कर रहे हैं। वैसे हमारे पास पाइप बहुत है, हम आपको दिखाते हैं दोस्त। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास ये पाइप है, देख सकते हैं कितना सारा पाइप हमने रखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, बहुत सारा पाइप हमने रखा हुआ है इसको, लेकिन हमने कटिंग नहीं किया क्योंकि वही प्रॉब्लम है कि जो है सो हम मुझे ये सौ परसेंट सही नहीं लगा, इसलिए हमने सोचा कि नहीं इसको बदल देंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल हमने बनाया है तो अभी हम इसको यूज कर रहे हैं, हमारे पास कोई दूसरा ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं है। और हमारे फार्म में दोस्तों देख सकते हैं कि मैनुअल ड्रिंकर है, सारा मैनुअल ड्रिंकर है। देखिए दोस्त, मैनुअल ड्रिंकर है, तो इसलिए जो है सो हमें ऑटोमेटिक पे लाना है अपने आप फार्म को। तो हमने ऑटोमेटिक पे लाने के लिए जो है सो दोस्तों हमने ये काम किया, लेकिन ये मुझे सौ परसेंट सक्सेस मतलब सॉरी सक्सेस तो है, मतलब सौ परसेंट मुझे मतलब अच्छा नहीं लगा कि मतलब सारा सुविधा नहीं है इसमें, कुछ परेशानी भी है, इसलिए मैंने छोड़ दिया कटिंग करना दूसरा पाइप को। फ्रेंड्स अभी देख सकते हैं आप मेरे फार्म पे ये जो है सो निपल कप ड्रिंकर है, हमने इसको ऑनलाइन मंगा के इसको परचेस किया है और इसको हमने जो है सो सेटिंग करके हमने ट्राई किया है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो हम पूरे फार्म पे यही इंस्टॉल करवाएंगे। ठीक है दोस्त, तो जब मैं निपल कप ड्रिंकर का इंस्टॉल करूंगा अपने फार्म पे तो भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा कि किस तरह से है और उसमें क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है और क्या हो रहा है, कितना उसमें सुविधा है पानी देने में, दवा देने में और क्या तकलीफ़ है, उस सारी चीज़ों का आपको जानकारी दूंगा। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद, और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक दें और ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ शेयर करके अपना हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।